Hello friends, कैसे हैं आप? क्या आप अपने computer में file या folder को open करने के लिए double click करते हो? या उसे open करने के लिए right click करके open करना पड़ता है? तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है किस तरह से अपने file या folder को आप double click की जगा पे सिर्फ एक mouse बटन के click से आप उसे open कर सकते हो easily जी friends, तो उसके लिए आपको अपने desktop या laptop आप जो भी use कर रहे हो उसमें थोड़े changes करने पड़ते हैं जी friends, कैसे? चलिए देखते हैं जी friends, कैसे? चलिए देखते हैं तो उसके लिए आपको my computer पे double click कर देना है और आपको computer को open कर देना है यानि कि आपके computer application को open कर देना है यहाँ पे आपको यह देखे, organize button पे click करना है और यहाँ से आपको folder and search option पे click करना है जी friends, यहाँ पे click करते ही आपको एक dialogue box open होगा folder options का उसमें आपको यह general button के अंदर यहाँ पे देखे, click item as follows तो यहाँ से आपको double click की जगा पे, यहाँ से आपको single click पे click कर देना है और यहाँ से आपको apply कर देना है और यहाँ पे आपको दो और option मिलेगे कि आपको सारे desktop पे जितने file या folder है उस सब में underline दिखनी चाहिए या आप जब cursor वहाँ पे ले जाओ तब ही underline दिखे तो हम जब cursor ले जाएगे तब underline दिखेगी उसके option पे click कर देते हैं और यहाँ से आपको apply कर देना है और ok कर देना है अब यह हमने organize button से click करके आपको यह setting का तरीका दिखाया आप उसे control panel में जाके भी खर सकते हो आपको control panel open करना है और control panel में आपको यहाँ पे folder option मिलेगा जी friend तो folder option पे click करना है click करते हैं आपको folder option का dialogue box मिल जाएगा यहाँ से apply करके ok कर देना है अब हम desktop पे आजाते हैं और देख लेते हैं यह setting apply किया है वो walk कर रहा है या नहीं कर रहा है तो आपका यह folder है उसे हमें open करना है तो new folder पे सिर्फ एक click किया यह देखिए folder हमारा easily open हो चुका है उसे तरह से यह file आप देखिए हम file या folder पे हमारा करसल ले जाएगे आपको एक hand दिखेगा और underline भी हो जाएगी file पर हम click करते हैं easily यह file हमारी open हो चुकी है हमें computer open करना है तो my computer पे click किया single click आप अपनी drive को भी उसी तरह से open कर सकते हो तो यह था easy और आसान तरीका सिर्फ single click से हम file या folder किसी को भी हम किस तरह से easily open कर सकते हो single click में आसा रखता हो आपको यह video अच्छा लगा होगा Thank you for watching my video